नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत के पड़ोसी देश और उनकी राजधानियों के बारे में विस्तार से जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो हम कुछ इम्पोर्टेंट फैक्ट पहले भारत के बारे में जान लेते हैं। जैसे हमारी अगर भूमि सीमा की बात करें तो पंद्रह हज़ार एक सौ छः दशमलव सात किलोमीटर भूमि सीमा है। और अगर द्वीप क्षेत्रों यानी कि समुद्रिक सीमा की बात करें तो सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर की तटरेखा है। और भारत का अगर आधिकारिक नाम की बात करें तो भारत का आधिकारिक नाम भारत गणराज्य है। हमारा देश दक्षिण एशिया में स्थित भारतीय उपमहाद्वीप का सबसे बड़ा देश है। और आप सभी जानते हैं जैसा कि ये सातवें नंबर पर आता है, यानी कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सातवां है। और जो जनसंख्या की दृष्टि से बात करें तो भारत दूसरा स्थान रखता है, जबकि चीन पहला स्थान रखता है। तो इस तरह से भारत के कुल जो पड़ोसी देश हैं, जैसे पाकिस्तान हो गया, पाकिस्तान पश्चिम में है और उत्तर पूर्व में चीन है और नेपाल और भूटान जैसे कि पूर्व में बांग्लादेश और म्यांमार स्थित है। हिंद महासागर जो कि दक्षिण पश्चिम में मालदीव, दक्षिण श्रीलंका और श्रीलंका पूर्व में इंडोनेशिया से भारत की समुद्रिक सीमा लगती है। तो इस तरह से जो भूमि सीमा और समुद्रिक सीमा कुल मिला के कई सारे हमारे पड़ोसी देश हैं, तो इनके बारे में हम डिटेल से आगे देख लेते हैं। इसके अलावा और अगर बात करें तो अगर भारत के जो उत्तर की भौतिक सीमा है जो कि हिमालय पर्वत से लगती है और दक्षिण में हिंद महासागर से इसकी सीमा लगती है भारत की, और पूर्व में बंगाल की खाड़ी पड़ती है और पश्चिम अरब सागर स्थित है। तो इस प्रकार से भारत की जो सीमा है निर्धारित होती है। और ये बहुत सारे जो सीमाओं से रिलेटेड, बॉर्डर से रिलेटेड जितने भी इम्पोर्टेंट प्रश्न हैं, काफ़ी सारे परीक्षा में पूछे जाते हैं। अक्सर पड़ोसी देशों के बारे में और भारत की सीमा के बारे में अक्सर बहुत सारे प्रश्न बनते हैं। तो आज हम पड़ोसी देशों के बारे में भी विस्तार से जान लेते हैं आज के इस वीडियो में। तो चलिए देख लेते हैं। ये देखिए, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। जैसे पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान भारत का पड़ोसी देश है और ये आज़ादी से पहले विभिन्न हिस्सा था हिंदुस्तान का। तो पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद है और वहीं अफ़गानिस्तान भी सीमा शेयर करता है भारत से, तो इसकी राजधानी काबुल है। और चीन की राजधानी बीजिंग है, नेपाल की राजधानी काठमांडू है, भूटान की राजधानी थिम्पू है और बांग्लादेश जो कि पश्चिमी पाकिस्तान था पहले, पूर्वी पाकिस्तान था पहले, तो उसकी राजधानी ढाका है। म्यांमार नायपीडा है जिसकी राजधानी है और श्रीलंका जो कि समुद्रिक सीमा दक्षिण में ये है और इसकी राजधानी जयवर्धनेपुरे कोट्टे और मालदीव जो कि ये भी समुद्री सीमा भारत से साझा करता है, तो इसकी राजधानी माले है। तो चलिए इनसे इनके बारे में कुछ इम्पोर्टेंट फैक्ट आगे विस्तार से जान लेते हैं इन सभी देशों के बारे में।
तो हम बात करते हैं जो भारत का सबसे खूंखार पड़ोसी देश है पाकिस्तान, जो कि भारत के पश्चिम में स्थित है। और पाकिस्तान की अगर कुल क्षेत्रफल की बात करें तो सात लाख छियानवे हज़ार पचानवे वर्ग किमी इसका जो क्षेत्रफल है। भारतीय राज्य गुजरात और राजस्थान, पंजाब और केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर से ये अपनी सीमा साझा करता है और ये अपना जो स्वतंत्रता दिवस है चौदह अगस्त को मनाता है। और अगर बात करें तो पहले पाकिस्तान दो हिस्सों में बटा हुआ था, जो कि अब बांग्लादेश है और उसे पहले पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जानते थे। और ये अलग कब हुआ अगर पूछा जा सकता है पाकिस्तान से बांग्लादेश कब अलग हुआ, तो उन्नीस सौ इकहत्तर में ये अलग हुआ। उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत की मदद से एक बांग्लादेश नया देश बना, जो कि पहले पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था। तो इम्पोर्टेंट है। वहीं बात करते हैं भारत के दूसरे पड़ोसी देश अफगानिस्तान की, जिसे मध्य एशिया में इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ अफगानिस्तान के नाम से जाना जाता है। अफगानिस्तान का कुल भूमि क्षेत्रफल की अगर बात करें तो छः लाख बावन हज़ार दो सौ तीस वर्ग किलोमीटर में ये फैला है। और इस्लाम देश में, इस्लामिक जो देश हैं ये प्रमुख देश है और इसमें जो कि इस्लाम धर्म प्रमुख है और इसकी जो अर्थव्यवस्था है प्रमुखता कृषि पर निर्भर है। अगला देश है चाइना। अगर इसकी बात करें तो इसका पूरा नाम है पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना, जो कि पूर्वी एशिया में स्थित है और भारत के सीमावर्ती देशों में से एक है। यह दुनिया में सबसे अधिक आबादी वाला देश है और पहले नंबर पर आता है और दूसरे नंबर पर आता है भारत। दुनिया में चौथा क्षेत्रफल की दृष्टि से बात करें तो ये दुनिया में चौथा स्थान रखता है और चीन में राष्ट्रपति राज्य करता है वहाँ पर। जैसे अपने यहाँ प्रधानमंत्री होता है सरकार में, लेकिन वहाँ पर राष्ट्रपति होता है। अगर बात करें वो कौन-कौन से जो राज्य हैं जो कि चीन के साथ सीमा साझा करते हैं, तो लद्दाख हो गया, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और उत्तराखंड, ये चीन के साथ अपनी सीमा साझा करते हैं। और चीन में जो बौद्ध धर्म के अनुयायी सबसे ज़्यादा रहते हैं, यानी कि बौद्ध धर्म को मानने वाले लोग यहाँ पर रहते हैं। चलिए हम अब बात कर लेते हैं हमारे अगले पड़ोसी देश नेपाल की। तो नेपाल के अगर आधिकारिक नाम की बात करें तो इसका आधिकारिक नाम federal democratic republic of Nepal है और ये एक लैंडलॉर्ड कंट्री है, यानी कि चारों तरफ ज़मीन से घिरी हुई है। नेपाल जो कि है वो हिमालय के उत्तर यानी कि भारत के उत्तर में स्थित है। क्षेत्रफल के संदर्भ में अगर इसकी बात करें तो एक लाख सैंतालीस हज़ार एक सौ इक्यासी वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है। नेपाल तिरानवे सबसे बड़ा देश है। नेपाल की राजधानी काठमांडू है, जो कि देश का सबसे बड़ा शहर भी है। यहाँ की जो राजधानी है वो काठमांडू है। और नेपाल में दुनिया के दस सबसे ऊंचे पहाड़ों में से आठ पहाड़ हैं, यानी कि दुनिया के जो सबसे ऊँचे पहाड़ हैं उनमें से आठ अकेले नेपाल में ही है, जिसमें पृथ्वी की सबसे ऊँची चोटी माउंट एवरेस्ट भी शामिल है। तो माउंट एवरेस्ट को वहाँ पर नेपाल में सागर माथा के नाम से जानते हैं। ये भी इंपॉर्टेंट कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि माउंट एवरेस्ट को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है, तो वहाँ पर सागर माथा के नाम से माउंट एवरेस्ट को जानते हैं और ये दुनिया की सबसे ऊँची चोटी है। पर्यटन देश की अर्थव्यवस्था में सबसे बड़ा योगदान करता है। नेपाल उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश और सिक्किम, पश्चिम बंगाल और बिहार के साथ अपनी सीमा साझा करता है। तो ये जो हमारे प्रदेश हैं जो कि इससे सीमा साझा करते हैं। अब बात करते हैं हमारे अगले पड़ोसी देश भूटान की, जो कि भूटान है एक शांतिप्रिय देश है, भारत का बहुत अच्छा मित्र है। भूटान भारत के उत्तर में स्थित है। यह आधिकारिक रूप से किंगडम ऑफ भूटान के नाम से जाना जाता है, यानी कि जो इसका आधिकारिक नाम है वो किंगडम ऑफ भूटान है। और यह अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, असम और पश्चिम बंगाल के साथ ये भारतीय राज्य हैं जो कि इसके साथ सीमा साझा करता है। और यह भी एक लैंडलॉक देश है जिसका क्षेत्रफल अड़तीस हज़ार तीन सौ चौरानवे वर्ग किलोमीटर है। भूटान की राजधानी थिम्पू है और देश में संवैधानिक राजतंत्र है। देश की अर्थव्यवस्था में प्रमुख योगदान हाइड्रो पावर, कृषि, वानिकी और पर्यटन है। भूटान भारत का सबसे छोटा पड़ोसी देश है और सबसे मित्रवत देश है। यहाँ संवैधानिक राजतंत्र से मतलब है, यानी कि यहाँ पर अभी भी नरेश, यानी कि भूटान में नरेश होते हैं, यानी कि राजा होते हैं, लेकिन संवैधानिक देश है। अब हम बात करते हैं हमारे एक और पड़ोसी देश बांग्लादेश की। बांग्लादेश का जो आधिकारिक नाम है वो पीपल्स रिपब्लिक ऑफ बांग्लादेश है, जो कि दक्षिण एशिया में स्थित है। बांग्लादेश की राजधानी ढाका है। भारतीय राज्य असम, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय और पश्चिम बंगाल बांग्लादेश से अपनी सीमा साझा करते हैं। अगर इसकी जनसंख्या के बारे में बात करें तो इसमें काफ़ी जनसंख्या है। जनसंख्या के मामले में ये आठवें नंबर पर आता है, यानी कि वर्ल्ड में, दुनिया में ये आठवें नंबर पर आता है। इसकी आबादी लगभग एक सौ इकसठ मिलियन है और दुनिया में सबसे अधिक आबादी वाले देशों में इसका भी नाम लिया जाता है। बांग्लादेश शुरू में, जैसा कि पहले मैं बता चुका हूँ वीडियो में, पाकिस्तान का एक हिस्सा था जिसे पूर्वी पाकिस्तान के रूप में जाना जाता था, लेकिन उन्नीस सौ इकहत्तर में एक लिबरेशन युद्ध होने के कारण इसे स्वतंत्रता प्राप्त प्राप्त हुई और बांग्लादेश एक नया देश बना। अब बात कर लेते हैं भारत के एक और पड़ोसी देश म्यांमार की। म्यांमार आधिकारिक तौर पर the Republic of the Union of Myanmar के रूप में जाना जाता है। यह पूर्वी एशिया में स्थित है। भारत का पड़ोसी देश म्यांमार नागालैंड, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश और मणिपुर जैसे भारतीय राज्यों के साथ अपनी सीमा साझा करता है। वहीं म्यांमार के क्षेत्रफल की बात करें तो छः लाख छिहत्तर हज़ार पाँच सौ अठहत्तर वर्ग किलोमीटर है और यह मुख्य भूमि दक्षिण पूर्व एशियाई राज्यों में सबसे बड़ा है। नायपीडिया म्यांमार की राजधानी है। देश एक द्विसदनीय विधायिका के साथ राष्ट्रपति के गणतंत्र द्वारा शासित है। राज्य का प्रमुख देश का राष्ट्रपति होता है। यहाँ भी प्रधानमंत्री की जगह जो राष्ट्र का प्रमुख होता है वो राष्ट्रपति होता है।
अब बात करते हैं भारत के एक और पड़ोसी देश श्रीलंका की। तो जो श्रीलंका है उसका आधिकारिक नाम है Democratic Socialist Republic of Sri Lanka. और यह जो पाक स्ट्रेट से भारत से अलग होता है, यानी कि सामुद्रिक सीमा बनाता है। और श्रीलंका की दो राजधानियां हैं। देश की वाणिज्यिक राजधानी है कोलंबो, जबकि दूसरी ओर श्री जयवर्धनेपुर कोट्टे देश की विधायी राजधानी है। राष्ट्रपति राज का प्रमुख और देश में सरकार का प्रमुख होता है। यह हिंद महासागर में बंगाल की खाड़ी के दक्षिण पश्चिम में और अरब सागर के दक्षिण पूर्व में स्थित है। यह एक राष्ट्रीय यह जो द्वीप है वो राष्ट्र होने के कारण श्रीलंकाई में कई लोग पसंद है और दुनिया में एक सुखद टूरिस्ट प्लेस के नाम से इसे जाना जाता है। यानी कि यहाँ पर टूरिस्ट ज़्यादा है तो यहाँ पर यह एक शांत द्वीप है, तो भारत का अच्छा पड़ोसी देश है। अब बात करते हैं हमारे नौवें पड़ोसी देश मालदीव की। ये भी समुद्रिक सीमा इससे लगती है भारत की। मालदीव भारत के दक्षिण पश्चिम में स्थित एक द्वीप राष्ट्र है जिसे आधिकारिक रूप से रिपब्लिक ऑफ मालदीव कहा जाता है। क्षेत्रवार यह दुनिया के सबसे छोटे देशों में से एक है। यह केवल दो सौ अट्ठानवे वर्ग किलोमीटर में फैला है। मालदीव में एक हज़ार से अधिक कोरल द्वीप हैं। मालदीव एक प्रेसिडेंशियल रिपब्लिक है और राष्ट्रपति राज का प्रमुख होता है। मालदीव की राजधानी माले है। तो ये इंपॉर्टेंट है कि राजधानी जो मालदीव की राजधानी क्या है, तो मालदीव की राजधानी का नाम माले है। तो ये थे हमारे कुछ पड़ोसी देश। सारे के सारे पड़ोसी देशों के बारे में हमने विस्तार से जाना। तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही।
जय हिंद। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।